दोस्तों आज से हम लोग जो है MS word सीखना स्टार्ट कर रहे हैं और ये पहली क्लास है। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने मुझे कमेंट करके बोला है कि MS word को सिखाइए, वो भी बिल्कुल शुरू से। तो आप सभी की रिक्वेस्ट पे मैं MS word को बिल्कुल शुरू से सिखाने जा रहा हूँ। तो आप सभी अगर MS word के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते हैं तो ये जो MS word की सीरीज़ आने वाली है, जैसे कि ये पार्ट वन है, इसके बाद पार्ट टू आएगा, पार्ट थ्री आएगा, इसी तरीके से हम लोग जितने भी MS word के ऊपर पार्ट बनेंगे उनको पार्ट बाय पार्ट मैं आप सभी को सिखाऊंगा। तो इस सीरीज़ के साथ जो है आप पूरा जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को जो है शेयर कर दीजिए ताकि वो भी MS word के बारे में अगर सीखना चाहें तो इस चैनल के ज़रिए सीख सकते हैं। दोस्तों अगर आप जो है इस सीरीज़ के साथ जुड़े रहते हो, पार्ट वन से लेकर के जितने भी पार्ट MS word पे बनेंगे अगर उन सभी को स्टेप बाय स्टेप एक एक करके देख लेते हो तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ MS word आप पूरा एकदम अच्छे तरीके से सीख जाओगे, क्योंकि मैं जो तरीके से आपको बताऊंगा उस तरीके से कोई भी बंदा सीख सकता है जिसको कंप्यूटर की बिल्कुल भी जानकारी नहीं है वो भी बड़े आसानी से जो है सीख सकता है। तो इस सीरीज़ के साथ आप ज़रूर जुड़िए। चलिए यहाँ पर ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, सबसे पहले करते हैं वीडियो को स्टार्ट। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप सभी का स्वागत है Gulab Guru computer smart class में। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर दिया करो। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो एक लाइक आप ज़रूर से करिए। आपके एक लाइक से मैं बहुत ज़्यादा मोटिवेट होता हूँ और आप सभी के लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाता हूँ। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके और वो भी जो है MS word शुरू से सीख सकें। और चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। MS word को सीखने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि MS word क्या है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, MS word का पूरा नाम microsoft word है, जिसे हम लोग शॉर्ट फॉर्म में MS word के नाम से जानते हैं। यह एक जो है वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है जिसमें हम लोग डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, कोई फॉर्म का फॉर्मेट बनाना हो, कोई फॉर्म बनाना हो उसको बना सकते हैं, रिज्यूमे बना सकते हैं, लेटर बना सकते हैं, लोगो डिज़ाइन बना सकते हैं, बुक का कवर बना सकते हैं, ई बुक और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग MS word में बना सकते हैं। यहाँ पर एक शब्द आया है वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है। इसका मतलब यह है कि जितने भी word से रिलेटेड काम होते हैं वो ज़्यादातर MS word में ही किए जाते हैं। तो यहाँ से आपको ये क्लियर हो गया होगा कि MS word क्या है।
अगर ये क्लियर हो गया है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ये तीन काम आप ज़रूर करें। अब सीख लेते हैं कि आप जो है अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में MS word को कैसे चालू करोगे। तो चालू करने के कई सारे तरीके हैं, जिनमें से कुछ तरीके मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, पहला तो यही है कि आप अपने डेस्कटॉप पे राइट बटन क्लिक करिए, यहाँ पर न्यू पे जाइए और यहाँ पर देखोगे microsoft word लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। देखिए इस तरीके से एक शॉर्टकट बन के आ जाएगा। फिर इसको आप डबल क्लिक करिए और ये ओपन हो जाएगा। इस तरीके से भी आप जो है MS word को चालू कर सकते हो। और दूसरा तरीका क्या है कि आप विंडोज़ के साथ आर बटन दबाइए। विंडोज़ के साथ आर बटन दबाने से ये जो रन कमांड खुलती है, इसमें आपको टाइप करना है win word, W I N W O R D, win word he type करना है। थोड़ी बहुत अगर स्पेलिंग मिस्टेक हो जाती है तो ये ओपन नहीं होगा, तो बिल्कुल स्पेलिंग को देख लीजिए आप। इसको इसी तरीके से टाइपिंग करना है, यानी टाइप करना है और इसके बाद ओके कर देना है। तो जब आप टाइपिंग कर टाइप करके ओके करोगे तो ये इस तरीके से MS word जो है खुल जाता है। इसके बाद जो तीसरा तरीका है वो आप इस पे जा कर के फिर मतलब स्टार्ट बटन पे जा कर के और यहाँ पर वो जो सर्च करोगे, सर्च करने के बाद आपको सिर्फ लिखना है MS word, ठीक है, MS word लिखोगे तो ये आ जाएगा। लेकिन अभी देख सकते हो मेरा ये word आ रहा है, ये 2021 का लेटेस्ट वर्जन है। आप सभी को सिखाने के लिए मैंने 2007 का वर्जन आज ही इंस्टॉल किया है, क्योंकि जब आप शुरुआती दिनों में MS word सीखते हो तो आपको 2007 सीखना चाहिए, क्योंकि उसका इंटरफेस इतना ज़्यादा आसान है और वहाँ पर जो बटन्स दिए गए हैं वो बहुत ही ज़्यादा काम के हैं और उसको समझना बहुत ज़्यादा आसान है। जब आप 2007 सीख लोगे MS word का वर्जन, तब आप जो है 2021 बड़े ही आसानी से सीख सकते हो। सारी चीज़ें जो है आपको 2007 वाली 2021 में मिल जाती हैं, बस अंतर यह है कि 2021 में और भी चीज़ों को जोड़ा गया है। तो आप में से काफ़ी सारे लोगों के पास 2007 वर्जन ही था, इसी वजह से जो है मैंने 2007 वर्जन MS word का इंस्टॉल किया है आप सभी को सिखाने के लिए। देखिए आपके पास कोई भी वर्जन है उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, बस अगर आपके पास 16, 19 या 21 है तो थोड़े से ज़्यादा बटन्स उसके अंदर मिल जाएंगे और उससे नीचे वाले हैं तो थोड़े से कम बटन मिल जाएंगे। लेकिन आप ये मान सकते हो 90% बिल्कुल सेम रहता है, तो आप बिल्कुल आराम से सीखिए, सारी चीज़ें आप 2007 से ही सीख जाओगे। तो यहाँ पर जो है तीसरा तरीका ये है कि आप जो है यहाँ पर आइए, यहाँ पर सर्च कीजिए, आपका वो आ जाएगा, आप इसे चालू कर लीजिए, ठीक है। इसको जो है मैंने यहाँ पर मैं सर्च करूँगा तो वो 2021 वाला आ रहा है, इसकी वजह से मैंने इसको जो है पिन करके रखा है। पिन देखिए यहाँ पर मैं मोर पे जाता हूँ, ये देखिए इस वाले में मैं देखिए 2007 का भी पावर पॉइंट को भी रखा है, एक्सेल को भी और word को भी, ठीक है। इस तरीके से आप पिन भी कर सकते हो। पिन कैसे करना है, देखिए मैं इसको मोर पे जा करके ये एक्सेस है, मैं इस पर राइट बटन क्लिक करूँगा और ये pin to start, pin to start इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये पिन हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस 2007 यहाँ पर पिन हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ से आपने पिन भी करना सीख लिया, एक और जानकारी समझ लीजिए आपको मिल गई। अब आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करना है और ये ओपन हो जाएगा, ठीक है।
तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा ms word का जो है इंटरफेस दिखाई देता है 2007 वर्जन का, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ ताकि चीज़ें आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आए, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ से जो है कोने से हम लोग बड़ा छोटा कर सकते हैं। अगर आपने word पैड की वीडियो मेरी देखी होगी तो मैंने सारी चीज़ें उसमें बता दी है, फिर भी मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए ये जो कॉर्नर बने हैं ना, इन कॉर्नर पे ले जा करके जब आपका माउस कुछ इस तरीके से बन जाता है, कुछ इस तरीके से, तो आप जो है इस यहाँ पर माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके इसे छोटा बड़ा कर सकते हो, ठीक है। वहीं अगर आप राइट साइड से करना चाहो तो यहाँ पर लाने के बाद इस तरीके से बना लीजिए, राइट साइड से छोटा बड़ा कर लीजिए और इसके बाद जो है इस तरीके से भी छोटा बड़ा कर सकते हो। तो बिल्कुल सेम तरीका है जो हम लोग नोट पैड और word पैड में सीख चुके हैं। यहाँ पर भी आपने सीख ही लिया होगा इसको छोटा बड़ा करना, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, अगर इसको डिस्प्ले मतलब ये विंडो जो हमारी थोड़ा सा इधर लेके जाना है तो ये जो ऊपर की साइड में पट्टी वाइट कलर की दिख रही है, यहाँ पर जो है माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करिए, जिधर लेके जाना है थोड़ा सा आप इधर घिसका सकते हैं। देखिए खिसक रहा है, ठीक है। यहाँ से आपको ये भी जानकारी हो गई, ठीक है। अब बात करते हैं इसके पूरे इंटरफेस के बारे में, ठीक है। देखिए जब आप इसको चालू करोगे तो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। यहाँ पर मैं जो है पूरे इसके इंटरफेस के बारे में बता देता हूँ कि किसको क्या बोला जाता है। ये देखिए ऊपर की ये जो पट्टी दिखाई दे रही है वाइट कलर की, जिसमें डॉक्यूमेंट वन करके लिखा आ रहा है, साथ ही साथ जो हमने प्रोग्राम खोला है उसका नाम लिख करके आ रहा है microsoft word. इसको जो है टाइटल बार बोला जाता है और ये हमारे ms word में सबसे ऊपरी सतह पर एक पट्टी होती है जिसको टाइटल बार बोला जाता है, जिसमें डॉक्यूमेंट का नाम और जो प्रोग्राम हमने खोला है उसका नाम लिखा होता है, ठीक है। इसी पट्टी में डॉक्यू ये जो टाइटल बार है, इसी पट्टी में जो है ये जो राइट साइड में दिखाई दे रहा है आपको, ये मिनिमाइज़ का बटन है। इस पर क्लिक कर दोगे तो ये ms word जो है मिनिमाइज होकर के आपके टास्क बार पे आ जाता है। फिर आप इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर सकते हो, ठीक है। मतलब और यहाँ पर ये जो है रीस्टोर और डाउन का बटन है, इस पर क्लिक करके आप इसको जो है बड़ा कर सकते हो और फिर इस पर क्लिक करके थोड़ा सा छोटा कर सकते हो, ठीक है, रीस्टोर डाउन। और इस पर क्लिक कर दोगे तो ये पूरी तरीके से क्लोज हो जाएगा, बंद हो जाएगा, ठीक है। ये तीनों बटन आपकी समझ में आ गया। अब बात करते हैं इसी के लेफ़्ट साइड में ये जो बटन्स दिए गए हैं तीन, ये कौन से बटन हैं? तो देखिए इसको जो है क्विक एक्सेस टूल बार बोला जाता है। देखिए यहाँ पर मैं जब माउस लेके जाऊँगा तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ रहा है customise quick access tool bar, ठीक है। तो इसको जो है क्विक एक्सेस टूल बार बोला जाता है। क्विक एक्सेस टूल बार इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर हम वो बटन्स को रख सकते हैं जिनको हमें जल्दी से एक्सेस करना हो, मतलब जल्दी से इस्तेमाल करना हो। तो हम जो है इसमें तीन बटन पहले से ऑलरेडी दिए हैं, पहला है सेव का, दूसरा है अंडो और तीसरा है रीडो, ठीक है। तो और ये जो बटन दिया गया है इस पर क्लिक करके आप जो है यहाँ पर और भी बटन्स को ऐड कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर जो है ओपन का बटन ऐड कर लूँगा तो देखिए ओपन का ऐड हो चुका है। इसके बाद न्यू का बटन ऐड कर लूँगा तो न्यू का बटन ऐड हो चुका है। और भी दो बटन हमने यहाँ पर ऐड कर लिए हैं। अगर आप इन्हें हटाना चाहो तो यहाँ से जो है ये ये जो टिक लगा हुआ है इसको अनटिक कर दीजिए, वो हट जाएगा। देखिए हट गया, ठीक है।
तो यहाँ से हमने ऊपर वाली पट्टी को समझ लिया है। पट्टी के ठीक बगल में ये जो बटन आपको दिखाई दे रहा है इसको ऑफिस बटन बोला जाता है। जब आप इस पर माउस को लेकर के जाओगे तो यहाँ पर आप देखोगे ये जो है इस पर ले जाने के बाद वो ऑफिस बटन लिखा हुआ है, ठीक है ना। एम एस ऑफिस का ये बटन है, ठीक है, microsoft word का ऑफिस बटन है। आप इस पर जब क्लिक करोगे तो यहाँ पर और भी बटन्स दिए गए हैं जिनके बारे में हम लोग जो है आगे बात करेंगे, ठीक है, और इन सभी के बारे में बात करेंगे। तो इसको बोला जाता है एम एस ऑफिस बटन। इतना हमको समझ में आ गया। उसी के ठीक नीचे ये जो पट्टी आपको जो है स्काई ब्लू में दिख रही है, इसको जो है रिबन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? रिबन। ये जो है टाइटल बार के ठीक नीचे जो पट्टी है उसको रिबन बोला जाता है। और रिबन में ये जो दिए गए हैं इनको menu बार बोला जाता है और इसको tab भी बोलते हैं, ठीक है। इसको tab बोल, बोला जाता है और menu बार दोनों ही बोला जाता है। ये जो जितने भी menu बार हैं उनसे रिलेटेड अलग-अलग जो है भागों में सभी बटन्स दिए गए होते हैं। जैसे home में जो है कई भाग में जो है home tab को बांटा गया है, जैसे clipboard, font, paragraph, style, editing. तो इन सभी के बारे में भी हम लोग बात करेंगे धीरे-धीरे। इसी तरीके से आप जिस भी tab को यानी menu को खोलोगे उससे रिलेटेड जो है कई सारे भाग होंगे और कई सारे भागों में अलग-अलग बटन्स होंगे। तो यहाँ से ये भी चीज़ आपको समझ में आ गई है। कभी कभार होता क्या है कि ये हमारा जो है रिबन जो है वो मिनिमाइज़ हो जाता है। देखिए जैसे कुछ इस तरीके से हो जाएगा, कुछ इस तरीके से वो दिखाई नहीं देगा, ठीक है। देखिए वो गायब हो गया है। तो हम लोग जब नए होते हैं तो इसमें थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं कि आखिर वो गया कहाँ है। तो हमको क्या करना है, इसी पर राइट बटन क्लिक करना है और ये देखिए मिनिमाइज रिबन है जो इस पर टिक है, ठीक है, इस टिक को हटा देना है बस, और कुछ नहीं करना है। देखिए home पे ही रहे चाहे जिस पे भी रहे, इस पर राइट बटन क्लिक करिए और मिनिमाइज द रिबन इस पर क्लिक कर दोगे तो ये मिनिमाइज हो जाएगा। और इसी पर राइट बटन क्लिक करके इसको, इसको जो है अनटिक कर दोगे तो ये आ जाएगा। कभी कभार इस पर आप डबल क्लिक कर दोगे इस बटन पे तो भी ये गायब हो जाता है। देखिए डबल क्लिक करने पे गायब हो गया, ठीक है। फिर आप कहीं पर भी ले जाके डबल क्लिक करिए ये आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपने इसको मिनिमाइज़ और मैक्सिमाइज़ करना भी सीख लिया है। अब बात करते हैं, ये देखिए ये हमारा वर्क एरिया है। ये जो पेज दिखाई दे रहा है इसे पेज भी बोला जाता है और वर्क एरिया जिस जहाँ पर हम लोग जो है काम करते हैं। और ये जो टिमटिमा रहा है इसको बोला जाता है कर्सल, ठीक है। ये देखिए ये जो टिमटिमा रहा है ये हमारा कर्सल है। और ये जो शैडो में दिख रही है ये आई, आई बटन ये जो दिख रहा है जो माउस में हिला रहा हूँ इसको जो है माउस पॉइंटर बोला जाता है, ठीक है। इसको जो मैं हिला रहा हूँ देखिए आई की तरह है, इसको जो है माउस पॉइंटर बोला जाता है। और ये हमारा कर्सल है, ठीक है। कर्सल हमारे हम गति को बताता है, जहाँ पर इंडिकेट करता है वहाँ पर ये समझते हैं हम लोग कि वहाँ पर हम लोग जो है काम कर रहे हैं, यानी जहाँ पर भी हम लोग काम करेंगे उस गति को जो है कर्सल के द्वारा इंडिकेट यानी बताया जाता है। तो यहाँ से ये भी क्लियर हो गया होगा। अभी देखिए यहीं पर आपको जो है एक ये बटन दिखाई दे रहा होगा और एक जो है इस साइड में भी बटन दिखाई देता है। ये कब दिखाई देगा? जब आप इसको जूम इन कर लोगे तब, ज़्यादा जूम इन कर लोगे तब। देखिए ये अभी जो है इधर से भी एक दिखाई दे रहा है और एक इधर से भी दिखाई दे रहा है। इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है स्क्रॉल बार। स्क्रॉल करके हम कोई चीज़ों को देख सकते हैं। जैसे जैसे कि हमने जब यहाँ तक कोई डॉक्यूमेंट हम बनाएंगे इतना दूर तक और नीचे भी बना रहेगा तो हम जो है इस बटन से जो है स्क्रॉल करके इस तरह से नीचे की साइड में जाएंगे और देख लेंगे। अभी मैंने कोई डॉक्यूमेंट बनाया ही नहीं है, इसी वजह से ऐसा ब्लैंक ब्लैंक दिख रहा है, ठीक है। तो स्क्रॉल बार बार आपको समझ में आ गया। और इसी तरीके से ये हॉरिजॉन्टल और स्क्रॉल बार है। अगर राइट साइड में अगर कुछ चीज़ें छिप रही हैं तो आप जो है इस बटन से जो है इस तरीके से स्क्रॉल करके देख सकते हो। तो यहाँ से ये भी समझ में आ गया होगा कि इसको बोला जाता है स्क्रॉल बार। स्क्रॉल बार दो होते हैं, एक हॉरिजॉन्टल होता है और एक वर्टिकल होता है, ठीक है। ये भी चीज़ें आपको समझ में आएगी। और अभी जो है आपको अगर यहाँ पर देखिए रूलर नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है, हो सकता हो आप में दिखाई दे रहा हो, मैंने यहाँ से जो है इसको हटा दिया था, इसी वजह से ये नहीं दिखाई दे रहा था, ठीक है। आप में क्या होगा कि इस तरीके से रूलर दिखाई दे रहा होगा, इसको जो है रूलर बोला जाता है। ये हमारे रिबन के ठीक नीचे जो है रूलर पाया जाता है। ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों होता है। रूलर भी दो होते हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, और स्क्रॉल बार भी दो होते हैं, ठीक है। ये भी समझ में आ गया, इसको रूलर बोला जाता है, जो कि हमारे पेज की माप को बताता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल, ठीक है। दोनों चीज़ें आपकी समझ में आ गई। अब नीचे बात करते हैं। देखिए ये जो पट्टी दिखाई दे रही है जिसमें पेज लिखा हुआ है, वन ऑफ वन word लिखा हुआ है, इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट लिखा हुआ है, और ठीक राइट साइड में जो है ये view लेवा लेआउट दिखा रहा है आपको। और इसके बाद जो है जूम इन जूम आउट का बटन है। इस पट्टी को जो है ना स्टेटस बार बोला जाता है। क्या बोला जाता है? स्टेटस बार, ठीक है, जिसमें हम जितना भी पेज लेंगे, अभी तो हमने एक ही पेज लिया है तो एक दिखा रहा है, ठीक है। अगर हम इस पर कुछ लिखेंगे भी तो लिखने के बाद जो है अब यहाँ पर दिखाइए word भी बता रहा है कि कितना आपने word लिखा है, ठीक है। तो पेज भी आप स्टेटस बार में देख सकते हो, word भी देख सकते हो, और कौन सी लैंग्वेज को आप इस्तेमाल कर रहे हो वो भी देख सकते हो। यूनाइटेड स्टेट की लैंग्वेज है इंग्लिश, उसको हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। इसी के ठीक बगल में ये देखिए view लेआउट है, जिसमें कई सारे बटन हैं। प्रिंट लेआउट है, फुल स्क्रीन रीडिंग है, इसके बाद वेब लेआउट है, इसके बाद आउटलाइन है, इसके बाद जो है ड्राफ्ट है। तो इसको view में ये सारी चीज़ें आपको view में भी मिलेंगी। देखिए ये है, ठीक है, इनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे आगे। फिलहाल आपको ये भी समझ में आ गया होगा, ठीक है, इतना। अब ये देखिए हमारा जूम इन और जूम आउट है, ठीक है, जूम इन और जूम आउट है। इस पर क्लिक करके आप अपने पेज को जूम इन कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा आप 500 तक जूमिंग कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। MS word में ये क्वेश्चन कई बार बना है कि MS word में मैक्सिमम कितना जूमिंग है, तो आप देख सकते हो 500 तक। मिनिमम पे भी बना है, तो मिनिमम कितना जूमिंग है आप यहाँ पर इस बटन पर क्लिक करोगे या फिर इसको इस तरीके से प्रेस करके यहाँ लेकर आओगे तो देख सकते हो इतना जूमिंग है, कितना है 10% तक। मिनिमम कितना है 10% तक, मैक्सिमम कितना है 500% तक। इसको जो है हम लोग 100 पे कर लेते हैं कुछ इस तरीके से बड़ा करके, ताकि चीज़ें आपको समझ में आए। 200 पे थोड़ा सा कम कर देते हैं, अभी सही है, ठीक है।
अभी ये भी समझ में आ गया होगा आपको, ये भी समझ में आ गया होगा, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। अब हम लोग जो है ऑफिस बटन में ये जो सभी बटन्स दिए गए हैं इनके बारे में बारी-बारी से बात कर लेते हैं। इस वीडियो के अंदर हमने सीखा MS word क्या है, MS word के पूरे इंटरफेस को हमने सीखा कि इसको क्या बोला जाता है। साथ में हम लोग सीखेंगे ऑफिस बटन में ये जो बटन दिए गए हैं इनका क्या काम है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इनको समझाने के लिए एक यहाँ पर टेक्स्ट को जो है insert करा लेता हूँ, कुछ लिख लेता हूँ, ठीक है। देखिए MS word हमको कुछ टेक्स्ट ऑटो जनरेटेड की सुविधा देता है, यानी अपने आप जो है लिखे लिखाए कुछ टेक्स्ट आ जाएंगे। इसके लिए हमको एक छोटा सा फार्मूला जो है टाइप करना होता है। कीबोर्ड से हमको इक्वल बटन दबाना है और R A N D type करना है, रैंड कमांड, और इसके बाद जो है ओपन ब्रैकेट और क्लोज ब्रैकेट। इतना करने के बाद इंटर बटन दबा देना है। तो देखेंगे कुछ हमारे पास पैराग्राफ टेक्स्ट से रिलेटेड बने बनाए जो है MS word हमको दे देता है। ये हमारे जो है किसी भी चीज़ को समझाने में या समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। तो यहाँ से आपको ये भी समझ में आ गया होगा। यहाँ पर आपको एक और चीज़ समझनी है, इसको आप नोट कर लीजिए कॉपी पे। पहली बार आप इसे भूल सकते हो, ठीक है, अगर नहीं भूल पाओगे तो और ही अच्छी बात है। इसको आप जो है नोट कर लीजिए। यहाँ पर आपको एक चीज़ को समझना है कि आपको ब्रैकेट के अंदर आना है और जैसे देखिए अभी जो है हमने इसको इंटर किया था तो तीन पैराग्राफ आए थे और प्रत्येक पैराग्राफ में जो है तीन तीन लाइनें थी, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, इसको मैं कंट्रोल जेड करता हूँ। आप अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पर पैराग्राफ मंगा सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर मैं दो पैराग्राफ मंगा सक मंगाना चाहता हूँ और प्रत्येक पैराग्राफ में दो दो लाइन हो, दो नहीं हम लोग यहाँ पर कम से कम दस मंगा लेते हैं। दस पैराग्राफ मंगाएंगे और हर और यहाँ पर हम लोग जो है दस लिखेंगे और दो कॉमा कॉमा लगाएंगे, इसके बाद दो लिख देंगे। इस तरीके से लिखने के बाद देखिए इसी तरीके से सेम लिखना है, कितना रैंड कमांड डालना है, ओपन ब्रैकेट, जितना आपको पैराग्राफ चाहिए और एक पैराग्राफ में कितने जो है सेंटेंस होने चाहिए वो टाइप कर देना है। इसके बाद जो है आपको इंटर बटन दबाना है। तो आप देखोगे कि हर एक पैराग्राफ में दो ही सेंटेंस हैं। देखिए एक सेंटेंस यहाँ से आया है, यहाँ तक एक सेंटेंस है और यहाँ से यहाँ तक दो सेंटेंस है। किसी भी पैराग्राफ में आप देखोगे तो दो ही सेंटेंस है। देखिए इस वाले पैराग्राफ में यहाँ से यहाँ तक फुल स्टॉप लगा है, एक सेंटेंस ये है और यहाँ पर एक सेंटेंस ये है। तो हर पैराग्राफ में दो ही सेंटेंस आएंगे। टोटल दस पैराग्राफ है, आप काउंट कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस पैराग्राफ यहाँ पर आ गए हैं, ठीक है। तो ये फार्मूला आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए हम लोग जो है बात करते हैं एम एस ऑफिस के इन सभी बटन्स के बारे में, ठीक है। देखिए सबसे पहली बात, ये न्यू जो है, न्यू पे क्लिक करके आप MS word में एक नया पेज ले सकते हैं जिसकी शॉर्टकट जो होती है वो कंट्रोल एन होती है। तो देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ न्यू पे और ये देखिए हमसे पूछ रहा है ब्लैंक लेना चाहते हो तो हम ब्लैंक करेंगे और क्रिएट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए एक नया पेज हमारे पास आ चुका है।
ठीक है, इस तरीके से आप जो है ऑफिस बटन का इस्तेमाल करके एक नया पेज ले सकते हैं न्यू कमांड दे करके। अब बात करते हैं ओपन का। ओपन से आप जो है अगर पहले से कोई डॉक्यूमेंट बनाए हो उसे ओपन कर सकते हो। ओपन पे क्लिक करिए, जो भी आपने डॉक्यूमेंट बनाया था पहले ms word में उसको जो है सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे देखिए यहाँ पर ए टू जेड शॉर्टकट्स मैंने बनाए थे, इसको ओपन कर लीजिए। तो आप देखोगे यहाँ पर देखिए हमारा जो पहले का डॉक्यूमेंट बनाया था वो अलग से विंडो में आ चुका है और अभी जो हमने बनाया था वो ये है और ये हमने जो है पहले का बनाया था। आप यहाँ पर जो है फोल्डर, इस फाइल का नाम भी देख सकते हो, ए टू जेड शॉर्टकट के नाम से सेव है। ठीक है, तो इस तरीके से आप जो है ये ऑफिस बटन में ओपन कमांड का इस्तेमाल करके आप जो है पहले से बनी फाइल को ओपन कर सकते हो। सेव बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने ms word की फ़ाइल को सेव कर सकते हो। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये जो है नाम रखने के लिए यहाँ पर बोलेगा, आप जो है अपनी फ़ाइल का नाम दीजिए। तो मैं यहाँ पर नाम देता हूँ Gulab Guru. नाम देने के बाद यहाँ पर जो है आपको अपनी फ़ाइल की लोकेशन देनी है। जैसे मैं डेस्कटॉप पे सेव करना चाहता हूँ। लोकेशन का मतलब आप कहाँ पे सेव करना चाहते हो। अगर आप ड्राइव में सेव करना चाहते हो तो दिस पीसी पर जा कर के यहाँ पर किसी भी ड्राइव को सेलेक्ट करके उसमें सेव कर लीजिए। फ़िलहाल मैं डेस्कटॉप पे सेव करूँगा ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊँ। यहाँ पर मैंने फ़ाइल का नाम दिया है Gulab Guru. पहले से Gulab Guru नाम से कोई फ़ाइल यहाँ पर है तो ये बन नहीं पाएगी, इसलिए मैं Gulab Guru वन यहाँ पर डाल देता हूँ। यहाँ पर मैंने Gulabguru वन डाल दिया है। यहाँ पर आपको word डॉक्यूमेंट ही सेलेक्ट रहने देना है और यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक करना है। तो अभी देखिए ये हमारा डॉक्यूमेंट सेव हो चुका है। आप ऊपर टाइटल बार में देख सकते हो Gulabguru वन करके आ रहा है और मैं इसको मिनिमाइज़ करके आपको दिखा भी देता हूँ। देखिए ये हमारी फाइल है Gulabguru वन के नाम से सेव हो चुकी है। तो यहाँ से आपने ये भी सीख लिया होगा यहाँ से सेव करना, ठीक है। अब बात करते हैं सेव एज का क्या काम है। सेव एज बटन का इस्तेमाल करके आप पहले से कोई भी फाइल अगर आपने ms word की सेव की है आप उसे दोबारा से कहीं दूसरी जगह भी सेव कर सकते हैं या फिर जहां पर पहली फाइल सेव थी वहीं पर भी सेव कर सकते हैं। यहाँ पर जो है अलग-अलग डॉक्यूमेंट के फॉर्मेट दिए गए हैं, जैसे word टेम्पलेट हुआ, अदर फॉर्मेट्स हुआ, तो हमको जो है बस इस पर क्लिक करना होता है और यहाँ से जो है हमको फ़ाइल को नाम देना होता है। इसको मैं टू दे देता हूँ, ठीक है। दोबारा से हम इसको सेव कर रहे हैं और इसको जो है मैं डेस्कटॉप पे ही सेव करके आपको दिखाता हूँ। डेस्कटॉप पे हमने सेव लोकेशन दे दी है। यहाँ पर हमने जो है सेव बटन पे क्लिक करते हैं। अभी मैं इसको मिनिमाइज़ करता हूँ तो देखोगे यहाँ पर टू नाम से भी फाइल आ चुकी है। Gulabguru वन और टू दोनों में सेम चीज़ें हैं, सेम डॉक्यूमेंट को ही हमने दोबारा से सेव किया है। तो यहाँ से ये भी चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी सेव एज की। बात करते हैं प्रिंट की। तो प्रिंट कमांड दे करके आप जो है अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर सकते हो। इसमें दो से तीन और बटन दिए गए हैं, इनके बारे में भी थोड़ा-थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए प्रिंट वाले बटन पे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आपको सेलेक्ट अ प्रिंटर, यानी आपने जो प्रिंटर रखा है उसको सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मिलेगा। कितनी कॉपीज़ आप प्रिंट करना चाहते हो वो सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन मिलेगा। अदर प्रिंटिंग ऑप्शन जो भी होते हैं, कलर, ब्लैक एंड वाइट, जितने भी प्रिंटिंग के ऑप्शन होते हैं ना वो सब आपको जो है पहले वाले बटन में मिल जाएंगी।
लेकिन आपको जल्दीबाजी है, आप बिना कुछ सेटिंग कर रहे हैं करते ही क्विक प्रिंट करना चाहते हो, जल्दी से प्रिंट करना चाहते हो, आपको कोई सेटिंग वगैरह नहीं करनी है, तो आप जो है सेकंड बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें जो है डायरेक्ट डिफ़ॉल्ट प्रिंटर अपने आप उठा लेगा, बिना कुछ पेज और सेट किए कुछ भी कॉपीज वगैरह सेट नहीं करेगा, अपने आप जल्दी से प्रिंट हो जाएगा। वहीं तीसरा जो बटन है प्रिंट प्रीव्यू का, तो इस बटन पे क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट को देख सकते हो प्रिंट करने के बाद कैसा दिखेगा। तो हम इस पर क्लिक करेंगे, देखिए हमारा डॉक्यूमेंट कुछ इस तरीके से दिखाई देगा प्रिंट प्रीव्यू में। ये जो लास्ट में ये जो मार्जिन वगैरह छूटी है इस तरीके से छूटी रहेगी। प्रिंट होने के बाद बिल्कुल सेम ऐसा आएगा। प्रिंट प्रीव्यू में आप इस तरीके से देख सकते हो। प्रिंट प्रीव्यू जब आप आओगे तो यहाँ पर और भी बहुत सारे बटन्स दिए गए हैं। थोड़ा थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। फिलहाल मैं प्रिंट प्रीव्यू पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, इसमें बहुत सारी जानकारियाँ होती हैं जो आपको जानना ज़रूरी होता है। देखिए इस पर क्लिक करके आप जो है डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हो। वहीं मार्जिन पर क्लिक करके आप अपने पेज पे जो है मार्जिन को सेट कर सकते हो। ज़्यादातर जो है मार्जिन नैरो साइड में होती है, तो नैरो मार्जिन सेलेक्ट कर लीजिएगा आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए। ओरिएंटेशन का मोड है, अगर आप जो है अपने पेज को खड़ा प्रिंट करना चाहते हो तो पोर्ट्रेट पे क्लिक करिए। अगर आप पे अपने पेज को लैंडस्केप यानी चौड़ा प्रिंट करना चाहते हो तो लैंडस्केप पे क्लिक करिए, कुछ ऐसा प्रिंट होगा, ठीक है। इसके बाद जो है हम पोर्ट्रेट पे ही क्लिक करने रह देते हैं। और यहाँ पर साइज़ का बटन है, साइज़ पे क्लिक करके आप अपने पेज का साइज़ ज़रूर सेलेक्ट करा करिए, क्योंकि पेज का साइज़ जब आप सेलेक्ट करोगे तभी जो है आपका डॉक्यूमेंट प्रॉपर तरीके से प्रिंट होता है। आजकल जो मार्केट में पेज अवेलेबल हैं वो ए फोर साइज़ के अवेलेबल हैं। तो ये देखिए सबसे ऊपर की साइड में ही ए फोर साइज़ है, इसको सेलेक्ट कर लीजिए। ये बिल्कुल आप जो पेज डालोगे उसी में बिल्कुल ऐसा ही प्रिंट होकर के आएगा। यहाँ पर जूम कर सकते हो, यहाँ पर hundred percent, two page, three page, अगर आप आपके पास दो तीन पेज है तो आप उसको देख सकते हो। फिलहाल और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग बाद में बात करेंगे, ये कुछ काम की चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी है। यहाँ पर जो है क्लोज प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करके आप जो है इसे क्लोज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग जो है प्रिंट वाले बटन में से भी जो है सभी प्रिंट को देख लिए हैं। इस बटन पे भी आप अगर क्लिक करोगे ना तो पेज वगैरह सेटअप करने के लिए बोलेगा। मैं अलग से प्रिंट के ऊपर ही वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि आप सभी को प्रिंटिंग करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी, क्योंकि जब मैं शुरुआती दिनों में था तो मुझे भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती थी प्रिंट करने में। तो जो भी सेटिंग्स होती हैं प्रिंट करने के अंतर्गत वो सारी चीज़ें आपको उस वीडियो के अंदर मिलेंगी, ठीक है। प्रिंट आपको बटन समझ में आ गया। अगला जो बटन है वो रिपेयर का है। अगर आप पहले से कोई डॉक्यूमेंट बनाए हो उसको रिपेयर करना चाहते हो, उसमें कुछ सुधार करना चाहते हो, कोई पासवर्ड लगाए उसको हटाना चाहते हो या पासवर्ड लगाना चाहते हो, कुछ भी एडिटिंग वगैरह करना चाहते हो तो आप रिपेयर बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। नेक्स्ट वन बटन ये है सेंड का। इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने डॉक्यूमेंट को डायरेक्ट यहीं से जो है ईमेल के थ्रू और फैक्स के थ्रू भी सेंड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप भेज सकते हो। नेक्स्ट है पब्लिश का। यहीं से आप जो है डायरेक्ट अपने इस डॉक्यूमेंट को ब्लॉग, वेबसाइट वगैरह पे पब्लिश कर सकते हो।
अगला जो बटन है वो क्लोज़ का है। इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने डॉक्यूमेंट को यानी एम एस वर्ड जो ओपन किया है उसको डायरेक्ट क्लोज़ कर सकते हो यानी बंद कर सकते हो। उसी के बगल में ये जो रिसेंट डॉक्यूमेंट दिया गया है, इसका मतलब रिसेंट डॉक्यूमेंट का ये है कि अगर इससे पहले जो भी आप फाइल ओपन करोगे तो वो यहाँ पर जो है लिस्ट में आ जाएगी। टोटल सात हमने अभी जो है ओपन की थी, तो यहाँ पर लिस्ट में वो सारी की सारी दिखाई दे रही हैं। तो इस तरीके से हमने जो है एम एस ऑफिस का ये जो बटन है, ऑफिस बटन, इसको पूरा कंप्लीट समझ लिया है। word ऑप्शन और एग्जिट word, एग्जिट word का मतलब आप इससे बाहर आ जाओगे। word ऑप्शन में आपको बहुत सारे जो है कमांड मिलती हैं, जो कि अलग से वीडियो बनाना ही बेस्ट होगा, क्योंकि अभी जो है हम लोग इसमें बेसिक चीज़ें सीख रहे हैं, तो बेसिक सीखिए, ये एडवांस में आ जाता है, तो हम लोग इसको जो है बाद में सीखेंगे। तो यहाँ से जो है हमने एम एस वर्ड का जो ऑफिस बटन है वो पूरा कंप्लीट कर लिया है और पूरे इंटरफेस को भी मैंने समझा दिया है। वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है और ये वीडियो अगर ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा लेंदी हो जाएगा और देखने में भी मज़ा नहीं आएगा। तो बस इस सीरीज़ के साथ आप जुड़े रहिए, डेली आपको जो है एक एम एस वर्ड पे जो है वीडियो मिलता रहेगा और अच्छी से अच्छी जानकारियाँ मैं आप सभी को प्रोवाइड करूँगा जो आपकी काम की होंगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है या सुझाव है तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।